प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले हर कर्मचारी के लिए पीएफ खाता बड़े काम की चीज होता है। उसके वेतन से जो हिस्सा कटकर इसमें जुड़ता है वो न केवल रिटायरमेंट के बाद काम आता है, बल्कि अचानक आने वाली जरूरतों के लिए भी बेहद कारगर साबित होता है। हालांकि अपने पीएफ खाते से पैसे निकालना या फिर अन्य चालू खाते में ट्रांसफर करना बैंक अकाउंट से पैसे निकालने से बिल्कुल अलग होता है, लेकिन कुछ आसान स्टेप अपनाकर आप यह काम आसानी से पूरा कर सकते हैं। पहले पीएफ का पैसा रिटायरमेंट होने पर या फिर घर खरीदने और बच्चों की उच्च शिक्षा के लिए निकाला जा सकता था, लेकिन कोविड महामारी के दौरान उपजे हालातों के दौरान कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने पीएफ खाते से पैसे निकालने की प्रक्रिया को आसान बना दिया है। साथ ही अब खाताधारक जब चाहे अपने खाते से पैसा निकाल सकता है। हालांकि इसके लिए निकासी सीमा निर्धारित की गई है। आप नौकरी करते हुए पूरा पैसा एक साथ नहीं निकाल सकते हैं। नियमानुसार कोई भी खाताधारक तीन महीने की बेसिक सैलरी और महंगाई भत्ता के बराबर अथवा कुल जमा का पचहत्तर फीसदी हिस्सा पीएफ खाते से निकाल सकता है। इनमें से जो कम होगा उतना ही पैसा निकाला जा सकता है। यहाँ आपको बता दें कि अगर आपको पैसे की जरूरत है और आप इस काम के लिए पीएफ खाते से पैसे निकालना चाहते हैं तो फिर ऑनलाइन क्लेम करना आपके लिए ज्यादा फायदेमंद रहेगा। इसका बड़ा कारण ये है कि ऑनलाइन क्लेम करने वालों को ये पैसा तीन दिन के भीतर ही बैंक अकाउंट में मिल जाता है। इसके बजाय जो लोग ऑफलाइन क्लेम करते हैं तो उन्हें लगभग बीस दिन तक इंतजार करना पड़ सकता है। तो चलिए जानते हैं कि कैसे अपने पीएफ के पैसे को ऑनलाइन माध्यम से घर बैठे ही निकाल सकते हैं। ऑनलाइन पैसा निकालने के लिए आपके आधार कार्ड से पीएफ अकाउंट लिंक होना चाहिए। खाताधारक का यूएएन नंबर एक्टिवेट होना चाहिए। आधार से यूएएन नंबर लिंक होना चाहिए। यूएएन नंबर के साथ बैंक डिटेल और आईएफएससी कोड भी लिंक होना चाहिए। एक ईपीएफओ के मेंबर पोर्टल पर जाकर मेन्यू में पहले सर्विसेज ऑप्शन पर और फिर फॉर एम्प्लॉयज पर क्लिक करें। दो अब नए पेज पर member U A N online service O C S O T C P पर क्लिक करने से लॉगिन पेज खुल जाएगा। तीन यहाँ पर अपने यूएएन नंबर और पासवर्ड की मदद से लॉगिन करें और नया पेज खुलने पर ऑनलाइन सर्विसेज में जाएं। चार इसके बाद ड्रॉप डाउन मेन्यू से क्लेम फॉर्म इकतीस, उन्नीस और दस सी को चुनें। इसके बाद एक और नया पेज खुल जाएगा। पाँच यहाँ आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर वेरीफाई करना होगा, जिसके बाद सर्टिफिकेट ऑफ अंडरटेकिंग खुलेगा, जिसे एक्सेप्ट करें। छह अब दिखाई दे रहे proceed for online claim option पर क्लिक करें। ऐसा करते ही एक फॉर्म खुल जाएगा। सात यहाँ पर I want to apply for के सामने ड्रॉप डाउन से पीएफ एडवांस फॉर्म इकतीस सेलेक्ट कर लें। आठ इसके बाद आपसे पैसे निकालने की वजह और राशि के बारे में पूछा जाएगा। चेकबॉक्स को मार्क करते ही ये प्रोसेस पूरा हो जाएगा। नौ इस प्रक्रिया के सभी स्टेप को पूरा करने के बाद आपको ईपीएफओ की ओर से एक रेफरेंस नंबर प्राप्त होगा। दस अब इस रेफरेंस नंबर की मदद से आप पीएफ अकाउंट से क्लेम की गई राशि का स्टेटस चेक कर सकते हैं।